सब्सक्राइब करिए विक्ट्री लाप को और बेल आइकन को दबाईए ताकि आप तक वीडियोस पहुंचते रहे रेगुलरली और आपको और मेरे संबंध होता रहे और विश्वसनिय और मजबूत हेलो दोस्त मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दुबारा आपके मेरे हमारे यूट्यूब चैनल विक्ट्री लाप पर मेरा नाम है जी आर्टी और दोस्त आज की वीडियो में अपन बात करने हैं क्या कॉलेज जाओ और चुप चाप पढ़कर वापस आ जाओ कि कोई दोस्ती ने अच्छी करनी है सिर्फ अपने एकडेमिक्स पर ज्यान देना है सिर्फ एकडेमिक्स पर या फिर लोगों के साथ रिलेशन अच्छे करने है क्या इसका benefit मिलता है इसके बारे में थोड़ा सा in-depth बात करेंगे हमारे चैनल पर हम ऐसे ही तो करते हैं कोई भी content लेते हैं चाहे कोई भी नीश का हो ठीक है नीश बोलो या निच बोलो दोनों pronunciation से मैं एक American accent के ताहत और एक क्या British accent के ताहत तो मैं नीश ही बोलूँगा American accent के ताहत तो कोई भी नीश आप लो कोई भी category लो अपन छोटी सी छोटी चीज़ को पकड़ते और in-depth में जाते है तो college life के बारे में थोड़ा सा discuss करना तो बनता है क्यों यह अपने में ही एक समुंदर है यह अपने में ही एक सागर है अपने में ही एक दुनिया है इसके बारे में बात करना बनता है ठीक तो जब आप अपना 12th cross करते हो उसके बाद जब आप college में एंटर लेते हो या फिर या उसके बाद कई सारी चीज़े, ऐते हैं, फ्स स्यर में जाते हैं अब लोगों से मिलते हो, तो फ्स स्यर में कापी ज़ए एनरजी रहती है, हम नई नई लोगों से मिलेंगे, बात करेंगे तो इसमें भी दो category के लोग आते हैं एक जो दो तीन category के लोग आते हैं इन फर मैं तीन category वोलूँगा पहली category ऐसी है जो पहले सा mindset बना कर रखिये क्या कि वही आठो semester मैं engineering की बात कर रहा हूं आठ semester या फिर बी कॉव का कोई भी तो छे semester जैसा भी है या BCA का course कर रहे है या बीवोक का course कर रहे है जैसा भी जो भी course कर रहे है जितने भी साल जितने भी semester का चार semester चे समेस्टर जैसा भी है तो तीन टैप के लोगों थे एक पहले सा mindset बना कर रखते हैं कि हम college जाएंगे आठो semester चुप चाप पढ़के निकल कर आएंगे किसी से बात नहीं करेंगे यह पहला category हुआ दूसरा category होता है कि वो पहले सा mindset बना कर जाते क्या college में तो पूर exposure लेंगे सब लोगों से बात करेंगे connections बनाएंगे college life को enjoy करेंगे और तीसरा जो कभी सोचते ही नहीं है ठीक है मेरे type के category के लोग जो कभी सोचे नहीं बस college में चले गए तो और यह तीसरे category के लोगों को सबसे जाधा problem आती है मैं आपको बता दू तो in depth में चीदों को समझना ज़रूरी है अब आते हैं पहले category में जो लोग पहले से पढ़ के लोग आपको मिलेंगे और यह को पहले realize नहीं होगा तो अगर आप उस category में हो तो undoubtedly आपके लिए life आगे थोड़ी सी easy मुश्किल होगी किसवे में academically आपको कोई भी टक्कर नहीं दे पाएगा undoubtedly नहीं दे पाएगा 8th semester के बाद बट आपके grooming उतनी अच्छी नहीं होगी ठीक है या फिर suppose आपके घर में कोई फादर है या फिर कोई बड़े पापा है कोई भी है चाचा है जो भी है वह academically बहुत अच्छे position hold करते हैं कोई suppose IIT में प्रोफेसर है या बहुत अच्छे position में कोई bank में है कोई बहुत अच्छे educational institute में भी है suppose तो आपको क्या आपकी upbringing जेनरली ठीक है माहल ऐसे ही होता है तो आपको बस पढ़ना है और आपको पढ़ाई में ही आगे career बनाने मरतिदम तक तो आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है सिर्फ अच्छे पढ़ाई करना किसी से मत दोस्ती करना पढ़के निकल जाना आपके लिए life perfect होने वाली है लेकि अपने को तो से मस्ती करना है अगर आप उस category में आते हो ना तो दिक्कत यह बनेगा कि आप academically तो बहुत बरबाद हो जाओगे क्योंकि college में आप academics का ही education लेने गए हैं ठीक है पढ़ाई ही करने गए हैं अगर पढ़ाई है तो सारी चीज़े हैं पढ़ाई नहीं है तो कोई पर चीज नहीं है आपकी पहचान ही नहीं होगी ठीक है हाँ exceptions हर जगा होते हैं undoubtedly exceptions के अपन बात ही नहीं करते हैं average लोगों के बात करते हैं तो आपकी life बहुत है दिक्कत वाली होने वाली है सब्सक्राइब को पूरे college life को enjoy कर लोगे लेकिन उसके बाद क्योंकि आपको अग exam की preparation करनी है जो भी करना है तो bare minimum बोलते हैं कि आपको 65% aggregate रखना है तो 65% सुनने में तो बहुत कम लगता है लेकिन आप उतना भी score नहीं कर पाऊगे क्योंकि अपका start अगर गंदा हुआ है तो उसका manage नहीं कर पाऊगे बाद में believe me आप manage नहीं कर पाऊगे आपका बहुत क चार साल तो enjoy कर तो कि उसके बाद अपनी जिंदगी बहुत मुश्किल हो सकती है chances higher probability है कि अपकी life मुश्किल हो सकती है यह और तीसरा case जिनको कभी मालूम ही नहीं है कि कैसे करना है सोचते हैं कि पढ़ लेंगे college जाके बढ़ थोड़ा सा मस्ती भी कर लेते exposure भी लेते हैं जैसे मेरे जैसे average लोग तो इनका अगर सामना किसी first category वाले लोगों से हुआ रहता है या second category वाले लोगों से हुआ रहता है तो यह चौक आउट नहीं कर पाते हैं कि यह पढ़ते भी है और बाती चीज़ों बालेंस भी बनाते हैं लेकिन एक moment पर खुद को समाल नहीं अगर आप सोचके गए हो कि मुझे पढ़ना है लेकिन में मसती भी कर लूँगा अगर आप ठोस नहीं हो अपने stand पर तो अगर आप किसी पढ़ने वाले से टक रहा है तो हो सकता आपका emotional breakdown हो जाए क्योंकि आप उस mind नहीं पढ़ रहे होगे ना क्योंकि पहले आप उसके प आप मैच नहीं कर पाओगे तो आपका mindset बहुत अच्छे से clear होना चाहिए उसके बाद ही सारी चीज़े चौक आउट होंगी तो कॉले पीजा किसी पढ़ना है किसे बात नहीं करना है यह पहले आपको mind मन बना लेना पड़ेगा अधरवाइस बहुत दिक्कत होगी बहुत स सब्सक्राइब करने बोलूँगा काफी जाद मोटिवेशन मिलता है तो मिलता हूँ आप से अपना एक लिए वीडियो में तब तक लिए खुश रहिए और दूसरों के help करते रहिए